कि नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है तुडू एस में हम इश्टी देख रहे हैं महा जैनपत्काल में जो आज बहुत धर्म से संबंदित है जानकारी में वह आपको देता हूँ कि अगरे आज का टॉपक का बुद्ध कि महात्मा बुद्ध सबसे पहले जो है बुद्ध के संफापक हैं इनका पूरा परच्छे देखना होगा उनको यह देखना होगा कि बुद्ध की नियुक कैसे पड़ी है इसमें क्या टॉपिक आपका बुद्ध का परिचर जब इंट्रोडेक्सेन आप पढ़ेंगे बुद्ध का परिचर फिर इसके बाद बुद्ध के सी धान्त बुद्ध के सी धान्त फिर बुद्ध लुद्ध का बुद्ध के बुद्ध के बारे में तो बुद्ध का परिचर इसे कौन देखेंगे परिचर में इंट्रोडेक्सेन में बुद्ध का जण्म कफीलबस्थू के बुद्ध के लुमणी में हुआ बुद्ध का जन्म कहा हुआ है कफीलबस्थू के करेंट में कहां पे है नेपाल में पहले ही भारत के आन्डर में था जब warto जनाम के बर्च क्या है बोलेंगे obtain पुर्व है कापि Colle और जो है को पूशतह सथ है रहा है कि सबीके से तो बोलेंगे स्था की कुल पिता का नाम क्या था वो लेंगे राजा सुदोधन था यह राजा थे एक राज परिवार्दिन का जनम हुआ था और चत्र थे जो महात्मा बुद्ध थे यह क्या थे चत्र थे चत्र के साख फुल में जनम हुआ था पिता सुदोधन से माता को देखते हैं माता का क्या नाम था इनकी माता दो थे इनकी एक बोलेंगे मा का नाम था जो था माया माया का देहात महात्मा बुद्ध के जनम के साथ ही हो गया था, इनकी पहली मा का नाम था माया, फिर महात्मा बुद्ध का लालन पालन किसमे किया, स्वतेली मा थी, उसका नाम था परजापति गौत्मी, परजापति गौत्मी, ये, तो दो माता आए थे इनकी, यादर खेगा कि अफस कि और पत्नि का नाम क्या था है कि मैं इसक जोद्रा कि इस ओधरा इनका एक चचेरा भाई भी था, उतका नाम है देवदत जो इनके बाद उत्रादिकारी बना था, देवदत, तो महात्मा बुद्ध से संबंदित एक पूरा परची आप देख लीजिए, कि महात्मा बुद्ध का जेनाम कपिल वस्तु के लुम्नी में हुआ, जो नेपाल में ह है, इनका जेनाम हुआ है, पांसो तीस्ता तीस्ता वश्तु कुल था साके कुल और छत्री थे, पिता राजा सुद्धोदन, माता दो माता थी माया और पढ़्दापति गौत्मी, उनका राहुल नामक पुत्र था, पत्नी योथी या सुद्रा थी, और इनका चचेरा भाई पर लिएगा देव्दर्थ है, यह इनका बेसिक परचे है, कि सारा जानकारी कहां से मिलता है, तो याद रखी असोग का अभिलेख है लुम्णी में, जो लुम्णी है, यहां पी असोग का एक अभिलेख पराप्त हुआ है, जो बुद्ध की इस्थानित रथा, बुद्ध क जनम कहा हो आता है, यह बताता है, रुमन देई, रुमनी देई, अभिलेख है, असोग का अभिलेख है, असोग का अभिलेख, कि इस अभिलेख में पूरी जानकारी है, महात्मा बुद्ध के लोकलिटिस का कि कहां पर है, यह आपका बुद्ध से संबंदित एक इंट्रूडक्टन, अब इसी में आगे देखते हैं, अम लोग, कि बुद्ध आखिर महात्मा बुद्ध कैसे हो गया, महात्मा का इंका सफर कैसे ते हुआ, इनका नाम था सिधार्थ, अब हम लोग, यात्रा देख रहे हैं, सिधार्थ बच्पन का नाम था इनका, इनका सिधार्थ यहां से इनका महात्मा बुद्ध का सफर है, महात्मा बुद्ध का, कैसे, आफिर एक सिधार्थ महात्मा बुद्ध कैसे बन गया, राजा के घर में इनका जाम था, ये घर से बाहर यात्रा के लिए निखले कि इनको कुछ दिर्ष दिखाई दिये, वो दिर्ष गटना देखके, इनके मन में बहुत एक संसार के परती एक सिफ घिर्णा पैदा हुए, क्या-क्या देख लिए, जब ये सिकार के लिए गए बाहर गुमने, इनके नों किस दिर से देखा जैसे, जज़ज़ शरीर, पर साथ बिड़ बैक्टी को, एक ओल्ड मैं को जो मरने वाला था, ओल्ड मैं, जटेंड नमबर पे, इनों ने देखा, रोप सिग्रस बै देखा, और चौंचा, कुछ मरे में वे लोग देखा, मिर्ड रख्टी को, ते राजा, कभी किसी चीज की कोई कमी नहीं थी, पिता जी ने कोशिश किया था, कि ये सारे दिर सिंगो कभी न दिखाई दे, हमेशा, ये थार बार से रहें, एक रास्ती परिवार वाला इसके बाद महात्मा बुद्ध के मन में भातिक संसार के पर्थी, जो संसार था पर कौठ रस्ताय पर भातिक को भातिक बोले एसको, तो भातिक बसhtु के पर ति एक नफरत पיदआ हो गया, यही नफरत पैदा हो गया कि भौतिक बस HTTosis है, जो ही मानॉप प्रावद करना च जाताव सब विकार है जिनकी का असली उदेश लच कुछ और है तो उसी लच की खोज के लिए इन्होंने ग्रीज त्याग कर दिया तो गटना क्या घटी ये सारी घटना है घटी कब छोड़े ग्रीज वर्स के उन्होंने छोड़ दिये और इस घृत च्याप्यक्यों क्या खेलाता है किस्टी मैं आप बोलेंगे महावभिनी सी करवण । इस सब एको उस सबकिबता है किय क्या मात्मा बुद्ध जब क्रीज त्याग की इता है तो उस फिसकी घटना को भी जिकार्मकula के नाम की तो जाना जाता बश्च की उम्र में इन्होंने गिर्ट्या किया था यह महत्मा बुद्ध किस उम्र में बने थे और कहां बने उसको और पर ले चलते हैं कि एक सफर इनका कि महत्मा बुद्ध शह साल तक बटकते रहें हैं कि दौरान इन्होंने दूच्छह की और किया विद्ध पूछत है एक है जो च Egyptर बनायाjak करें आए है यह कि बैसाली के इनको द्यान योग सिंखाय था कि योग कैसे करते को अचार क्राम इनके टीचर से महात्मापुद्ध के तो सिच्चक बोलेंगे तो महात्मापुद्ध वैसाली में भी थे जहां पे ध्यान योग की पुरी पड़्खिरिया को सीखा एक और था था तीचर इनका राम पूत्र तो रामपुत्री इंका सिच्चक्ता राजगिरी में इनको ट्रेन किया था तो दो पीचर थे महात्मापुद्गे लेकिन योग ध्यान आशन से भी इनका कोई विशेस मन सांत नहीं हो ला था इनको लगा इससे भी मन की सांती प्राप्नी हो रही है जो मन की सांती थी वो इनको इनसे भी प्राप्नी हुआ अंत में इन्होंने एक्ष्या किया एक पीपल के पेड़ के नीचे नदी का नाम याद रखिए निरंजना नदी कि उन्हां या ? लीडा जान कि दो नाम है नदी का नाम है कि इतीन दो नाम है बिहार में हैं कि या कपो देंगे बहुत गया लाम सुने होंगे बहुत गया और बहुत गया ग्याद पूरप फुइभ है इनको इस बलब Retina करने लगे प्रृप से फप्रे इह सब्सुर्ट के बाद वर्च्वयिज्य नाइ Cristo करें लगे लिगें साइमित रुप से इनको 6 साल के बाद प्राप्त ही अव्यप्रमें ४ा keto िसमस में परबुद, परभूद असबसे ज्ञाणी आध्मी, बुद्ध का त्जिसनेने सत्थ की प्राप्ति कर ली सित्थ की प्राप्ति कर लीयो गोगी को तो दो च्प्रास करण डूक और ओंव पूस्के अब है है इंका दो नाम से कब मिला जब इंको ज्ञान प्राप्त हो गया तो इनके दो नाम आंकरण हो गए एक है पर्वद दूतरा तफागत पर्वद कमतब सबसे ज्यानी आदमी तफागत कमतब इस ने सट्की बाप्ति को खोई लिया हो तो इस दोड़ान काफी लोगों से इंका म लड़की सुझाता है इस बनाया है तो देखें थोड़ा सा और क्योंकि यह बहुत इंपोर्टेंट है बहुत दर्म जैन दर्म का फिलोस्पिस में से एक दो कोशें इसी दिग्जाम में आते रहते हैं कि यहां पर देखिए जो सबसे पिर्शीज का नाम था आनन्द कि सबसे पहला उपदेश इन्होंने कहा दिया था पहला उपदेश लियान प्राप्त कर लिए और पहला उपदेश दिया था पहला उपदेश दिया था इन्होंने सार्णात में कहां सार्णात बनारत के पास है मान नसी तो बनारत के पास जो सारनात है पहला उपदेश महात्मा बुद्ध ने दिया था पांच श्टीस से बने थे तो पांच श्टूडेंट उस्तमें इंटे बन गया थे जैसे पीरिश्टी स्थ्था अनन यह को याद रखना है बहुत पहला उज्टे शाहर दिया पर्थम उपदेश को धर्म कहते हैं है जो याद रखिए द्रम चक्र जो पर्थम उपदेश है इसको किनाव से जाना जाता है धर्मचक्र यह घटना दो घटना तर्य ज़त गट कि इस अब्सक्राइब क्या ग्रीत याग के घटना ये घटी थी जो बहुत धरम है उसमें जो भी किताब आपको मिलेंगे उसमें घटनाओं का जिक्र हमारी निशी कर्वन किया गया है पर्थम उपदेश आरनाथ में दिये उस घटनाओं को घरम चक्र बोला जाता है यह है आपका अंतिम से जो आनन्द है इंका लाश्ट उपदेश सुना था महात्मा बुद्ध का जो अंतिम उपदेश है महात्मपूर ने आनन्द को जिया था कि दुनिया की हर बस्तु परिवर्थन सीले सब्सक्राइब किये सबतनास होता है उनको अपना गाइडलाइन से हम लुवर्थन सार चार सो तिराती हिसा फूर्थन से इनकी मिर्थी हो गई कहां मिर्थी जान तो कपिल बस्तु की लिभनी में मुर्थी बोलेंगे उच्टत्र प्रदेश के खुशी नगर में तो पुशी नगर में मल था ये गंशंग में आप वताया तो यूपी के कुशी नगर में इनकी मिट्टी वी है चार्सो तिराती किता पुरू ये है महात्मा बुद्र का पुर्ण एक इंट्रोडक्शन भर्मन करने का कहा ज्यानत आत हुआ तो बोलेंगे महात्मा बुद्रू ज्यान हुआ बहुत गया में नदी का नाम पूछे निरंदा नदी पेड का नाम पूछे पिपल का पेड और य है कि मिर्चू कि सप्ट के निचे एक भाष्ट के निचे एंटी बॉलेंगे साल का प्यड है घ्यान किस पेड़ के निचे प्रावत्त गण का पिपल का पेड है, लेकि कि मिर्चू, बोलेंगे साल के निचे निचे ए newt कभी कभी एक और फैक्टिस यह मिर्टी में पूछ लेता है कि पूर किस बीमारी से विर्टी बोलेंगे डाइबेटीस था है उसके अब बूद किसी धान्त चाक्या सी धान्त है सकेंड में जिए बहुत दोस्ते मात्मा बुद्ध सबसे पहले घटना देखिए लाइफ एस्टायल्मेंट के मतलब जीवन सा जीवन से लिंद में कुछ घटना घटी थी सबसे पहला एक साइट करिए जनम को जनम को किस से कुछ पर्तिक के रूपें दिखा जाता है उसे ही घटना बुलते हैं मात्मा बुद्ध के जीवन में जो घटना घटनाव को जो बहुत साहित है उसमें पर्तिकों से दिखाया गया है जैसे जनम को कमल और सांड से यहां भी कमल अउसान मिलते हैं इसका मतलब होता है hal बॉस साहित में कि मात्मा बुद्ध के जनम को दिखाया गया है फिर इनको जो गरिस जाकी एघर ठोड़े गरिस आपको बोलेंगे दिखाया जाता है जहां घोड़ा जहां गोडा मिलेगा, अपने वडिट जाग है, इनको चुछी ज्यान की प्राप्ति वी है, निवारन, ज्यान प्राप्ति को निवारन, निवारन की जुद्धेश दिया, पहला उब्देश को बोलेंगे, इसमें जो इनकी मिर्ट्व ही है परी निवारण से निवारण का मतलब है परी निवारण है तो यह घटना है आज घटना एक साइड और मैच करने के लिए परतीक के रूप में दिखाना है कि जनम कमल अवसांड के दिखाये जाता है गृत्याक को अत्त ज्यान प्राप्ति को निवारण से पहला उपजय धर्म चक्र मित्यू परी निवारण के पांच घटना है महात्रामबुद्ध से संबंदी थे इसको नोट कर लिएगा यहां प्यानों सिधान की बात कर रहे हैं महा मानने वाले सासक भी हुए तो इसमें पूरा यह देखना हमको देखे महात्माबुद्ध जो थे सिधान के पीछे आकर सिधान क्यों दिए तो महात्माबुद्ध जो थे तार्किक वह अध्यात्मिक विकास की बात करते हैं जो तार्किक है अर्थात स्पेचिलीजम और लॉजिक जो ही बात हो विकपर बात हो और अध्यात्म की ओर अध्यात्म को विकास करना है ये हिनका मुल्क अंडामेंटल सशिधान का जो वी बात हो तरक प्यादारितों और अध्यात में विकास की बात किया जाए इस तहीं मानों का कल्याण होगा लेकिन इन्हों ने जैसे बेदों में उससे में क्या चब रहे थे पुरुवितों का बच्च स्ता बेदिक काल ले पुरुवितों का जो कि जुने पूरुव critics को नकार दिया जाती पर्ता ही आño थी जाती पर्ता को नकार दिया प्रशूवली तो पशयवली को विल्कुल ही ने न नका रहा, इसके बाद बेदों को जो अलंगन बोला जाता था कि अलंगनी है, बेद ही सही है, तो बेद को ए तहीं नहीं मांते थे. बेद पी प्रश्न उठाया ए, इस सही नहीं है, इस से भी प्रश्न उठा सकते हैं. तो बेदों को सफीयी तरीके से यह इसके Clone सब्रने करा किया था, का स्थी मिन्दा करते हैं कि नहीं होना चाहिए त्वेदों के दुच कर दो опис कि उसका ही बिरोद करते थे यह और फिर क्या वो लेंगे कि इत्वर कर था आत्मा कि इस वर आत्मा के बारे में क्या थे अगयवादी रूख अपनाते थे तब दाता है अगयवादी अगयवादी रूख देहें जहांते ये वाला पूतन जो इसवर है और आत्मा है इसके बारे में अगयवादी रूखं अपनाते थे खसना नहीं अगर कोहें से पूस्त आ था कि इस बख है की नहीं है आत्मा होती है नहीं होती है या तो यह मौद्हरण कर लेते थे महात्मा बूल यह एंसर मंगर नियुदे ते यह ऐसना निजाते थे भी its यह उत्वताहिते लेकिन कर्म के शिद्धान से दान केसु टेंगे इस भर को भी करम के अंदर लखते हैं अ waysplay करम करता करता है यह तो करम की कार्ण की आतच समाज में काफी साररा करन रहे करना चाहिए इतना करेंगे तो समाज की पढ़ जाएगी बहुत ही वादी चीज बढ़ेगा लोगों कल्यानी होगा इस तरीके से सिध्धान्त होई न एक साइंटिफिक रूप दिया हर तरो जो इनका सिध्धान्त कहलाता है वो बेज्ध्यानिक अधी कहलाता है साइंटिफिक नेतिक्ता की बात कर रहे हैं पर ज्यानिक तो है नेतिक्ता भी है कि इनके सिधान बहुत कुछ पैदे से जादी पढ़ता है विरोद करना डेमोक्रेसी का एकांग है लोगत अंद्रगात की सारे एक्वल हम कोई विजाद पात ना हो फिर पशु बली कि एनिमल जो एक्टिविटी से क्या है वो परियावरण का एक अंग है पसु संपत्ति भी है यहां पर बेदों में अगर कुछ ऐसा चीज है जिसको ना माना जाए तो उसका विरोद करना इस आधार पे देखा जाए तो बैज्ञानिक तो है नेतिक्ता भी है करम पी आधारित है इसल पहला पचार पचार हुआ है और लेकिंगे सिधान को फोड़ा डीपली हम लोग गहराई से क्या क्या सिधान है अगर देखें दान में चार आश्रत नामी अधार चार चीज सत्य है महात्मा भूजू बोर रहे हैं कि चार इंके सिधान में कि चार कि ये सत्य हैं पहला बोर रहे हैं जिसमें दुख है तिष्णा इच्छा दुख का कारण है बोर रहे हैं इच्छा को त्याग करके दुख से निवाराण पर आप कर सकते हैं अटियाय को आपना आपके दुख दुख दूर हो सकते हैं जर्णिक मार्ग शाम आपको और करने के आठ राफ्टे को बनाएए और दुख क्या है दूर हो जाएगा तो बोल रहे हैं इच्छा दुख का कारण है शिष्णा का त्यार करिए दुख से बचेंगे आठ मार्ग अपनाई अगर यह भी नहीं उपा रहा तो आठ मार्ग अपनाई दुख दूर हो जाएंगे अब कौन-कौन से आठ मार्ग हैं यहाँ पर मैं लाइन से लिक देता हूं अश्टांगी मार इसको बोलते हैं श्टांगी मार ग्यार रखे 8 रास्ते और मेरे दिश्टी है यहांस सब ने समयम्हाल जोड़ते चलिएगा थे समयक खन्कल मारे समयक ब्लकषोसाएं अश्मिक कर 사 समयक अजिव ।म यह ध्याम ब्याम समयक अजीव समयक गाम समयक किस्मिर्थी समयक समाधी समाधी एक दो तीन चार पांच है साथ यह है जानते देखिए हैं समयक समयक जोड़ते चलिए सबने बोर रहे हैं यह आट मार्ग है जीवन का लाइव सटायल कि रिया कलाप एक व्यक्ति से अपना ले तो दूख से भी घ्यात नीजाएगा उसे सांती की प्राप्ति होगी समयक गिष्टी समयक तंकल समयक बाड़ी समयक करम समयक अजीव समयक ग्याम समयक समयक समाधी अधात एक समय पर रहना खाना पीना बाच्चित करना व्याम करना बढ़ाई करना इस मिर्टी को याद करना और फिर एक समय आएगा जब आदमी मिर्टी प्टोर जाता है समाधी तो यह है अगर दिन चर्चा इस तरीके से बना लिया जाए वो रहे हैं कि इसमें दुखी का कि परखिखिया है इसको प्रालन करना अब यहां पर और सिधान में देखते चल से हैं कि आच्चा बूर रहे हैं कि हच्टी को सिजगे करने के कोसिस कर रहे हैं निवारण वार वार आ रहा है, निवारण का मसलब क्या है निवारण का मसलब है दिपक का बूझ जलाना तान seulement दिपक जलाना, डिपक क्या है गोर रहें कि जो दुख है वोला हिच्छा तिष्णा इच्छा तिष्णा समाप सहीई निवारन के मतलब क्या है, निवारन का मतलबे बहुर रहे है कि दिपक का बूठ जाना बहुत भाट erfolg में दिया गया है सारी इच्चा, तिशिना क्या हुजाए समाप्ट हो जाए कोई भी मनश की इच्चा और तिशिना नहीं रहती रचासे निवारन की प्राप्ती होती है क्या प्राप्त होता है मौसह होती है लिए में रखेंत प्रतिया रूहरी है परी निवारण को मतलब क्या बोलेंगे मिर्क्यु में उत्ता है इससे पहले साइज मैंने देखेंगे परी निवारण को इस तुप से दिखाते हैं अगर मिश्चेक हुआ होगा तो देखकर लीजिएगा दिख दे रहा हूं मैं इससे पहले जो पांच घटना थी महात्मा बुद्ध को दिखा परी निवारण ये तब दापता है पांच घटना जो लिखे से आप जनम को क्या कमल अवसाण से तो ये लाष्ण जो परी निवारण इसको इस्तूफ से दिखाते हैं कभी-कभी दिमांग से उतर जाता है कि ये निवारण परी निवारण में अंतर है तो परी निवारण एक घटना जो महात्मा बुद्ध की जीवन ये गटी थी उसको लोग ऐस्तूफ से दिखाते हैं गुंबद क्याकार का होता है अधिक एक घंडे लगे रहेंगे गुंबद क्याकार का इसमें क्या होता था तो कोई मर्ग आता था महात्मा बुद्ध जैसा कोई सन्याती दार्षनीक बोध्रम से तो उसमें अस्तेश को सुरच्छित रखते हैं जो भी अस्तेश थे उसे सुरच्छित रखने के लिए बन प्रंड का मतलब है था था प्राप्त कर लिए आओ तो यह है आपका चार आश्चत अश्टांगी मार्क उस साइड है यह वाद अश्टांगी मार्क उस साइड है तो महातम बुद्ध का सिध्धांत इसमें से निवार्ण प्रमन्दित हो गए कि पुना जनम पर विश्वास करते हैं करम कर सिधानत इसक्राइब की बात करते हैं पूना जनम और करम का सिध्धा यह दोनों जुड़े हुए आपस में बोर रहे हैं कि बेक्टी अपने करम के लिए बार-बार जनम लेता है पूना जनम का एक चक्र चलते रहता है तो एक चक्र में फसा रहता है इसे प्राप्ति तभी होगी मतलब आदमी तभी चक्र से करम का सिधान जिसको ही मानते थे अब यहां पर है अनात्म अनात्म सिधान इंके इसमें आत्मा को नि मानते हैं कि या बुलेंगे अनाव सिदान्त महात्मा बुद्ध का है ज़िसमें आत्मा को नहीं मानते हैं कि चार-फाइं सभिदान्त होगें पूह कुन से निवाराण वाला एक सिधान्त फुन जनम सब्दy कर दो आपके जूड़ते इस तो कर मीरे बाहर बाहर क्या करता आट पुनार जनम लेताँ टेकान ऑल फक्त si ना सिद्धान क्या है बोलते हैं कि आत्मा विश्वाशनी करतेए हैं इनसे पूछे आत्मा किस चीस से वह इनुह कैसी होती हैं यह है तुझ के बारे में सिद्धा साय मौन धारण कर लेते हैं में स्थनिचाथे यह आपका महात्मा बुद्ध का इध्धान अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं बॉस संग क्या है बुद्ध संग यह बॉस संग जो बहुत संग है इसमें बिच्चू जो पिच्चू यह दोनों आते थे तो संग बना लिये थे उन्होंने अपना यूनियन बना लिया था तो महात्मा बुद्ध के संग के बाद एक संग बनाता बहुत रहंगा पचार परसाद के लिए जो उनिका सिधान था उसको खैलाने के लिए यह संग था तो संग में बिच्चू बिच्वनियों सामिल थे अब क्या तक कुछ माब्यन रथे संग के संग में कौन-कौन सामिल हो सकता है तो संग के कुछ नियम थे सामिल होने के लिए संग के नियम से सामिल हने लिखे की फंगरा साथ कि अधिक आयूँका हो, जो ही वक्ती या लेडिशस हो या जेंड़ व हो, पूरुस मिलने दोनों सामिल हो सकते हैं लेकिन फंगरा सामिल हो सकते हैं, लेकिन कुछ पर्तिबन लगाये थे कुछ छोड़के ये जैसे ये बोल रहे हैं कि रोक से ग्रस्ट ब्यक्ति होगर किसी को team 17 पीज़ा हो ऐज़ा हो। दम्म मा ओ इस तरीके से रोक से ग्रस्ट ब्यक्ति सामिल यह कए किए को टीवी जाया वह सामिल नहीं हो सकता इसके बाद वो रहे हैं चोर हो नयुक Okay को लुल नहीं हो सकते को फड़ेखिव Northwest tug मी अध्री वह सामिल नहीं हो सकते न hy लेकिन अगर इसमें से जिलत क्लिमा सामिल भनाइब से को हैं तो सामिल हो सकते हैं ज़ бегवी पेमेंटों को पेमेंट सब्सक्रा करें हो। संब्सक्राइब, क्या हुता है, एक इन्हें मुन्डन करना हो। कि मुन्डन करेंगे, पिला पस्त धारं करेंगे। कि पीला पस्त धारंग करेंगे मुंडेन करेंगे कोई वी विच्छु विच्णियों को छोड़के विच्छु है और इनको त्री रतन ये तब देखिएगा इंपोर्टेंट है घ्री रतन की कसंखानी होती तो जो ही पेक्ती सामिल होना चाहता है बहुत बनना चाहता है मुंडेन करेंगा पीला भष्थ घारंग करेंगा याज जिसमें एक बुद्ध है गुद्ध, धर्म, और संग。 इसकी सपत लेनीं होती थी。 गुद्दम, संदध्ध , गच्छामी , एकसर सउनेंगे छहेते, फिह निक रेलेटेड निक बुद्ध का, धर्म का और संग का , यह तीनोंगए फ्रेक्रादी कित ब Crispy कहता था , फिर दस तीनीний के प्राना करते तर तस्य बुद्ध को पालन करना होते ठेजु से मठोकर संग अब ईका संग बन गया था तो यह संग भी पुरा लोकतांतरिक करन था रंत्य है तो में our अचंग समुल सुन है तो प्रोज Ezzę को ब्रावा Dios कि लोक्ताण्रिक था का यह को दो जाता है वोटिंग के जडियों चुना जाता साथ भी जन्डे से संबंदित नियम बनाते थे यहां पे कहता है, जो संग का लीदर था उसे संग फेर आ कहते सें संग फेर बिक्ष्जू और सैंग तो लोग्षस हो नियम बना रेहना उनके विच्छिजा सदिकार से नियम TER अब यहां पर महात्मा बुद्ध है यह नहीं चाहते थे विच्णियों का परवेश हो लेकिन काफी सारे जैसे देवदर्द में समझाया इनके चचेरे भाई ने और आनंग ने सुझाया तो जाके फिच्णियों का अर्थास महिलाओं का अभी संग परवेश के लिए अर्थास संग है वेठक कर रहा हमालेजगे तो बैठक के लिए क nurse 한से सो लोग है 25ений में से कम इसे कम दाल विच्च्व बोलेंगे एक बेठक होती सी इसे कोरम बोहते हैं सब्सक्राइब होता है कम से कम इतने लोग उपस्तित हो तभी जाके वह कमेटी का संचालन होगा अगर सो लोग में से नौ लोग गोल रहे हैं तो पूरा नहीं होगा बैठक नहीं होगा आप है मट क्याता बहुत देंगे एक अड़र्य कई सेटरर रहे हैं जो पर होता है छो पुद्धी तैंटर जो यहां पर पढ़ाई होता था कि क्या करते थे पढ़ पाथन करते और ट्रेनिंग दिया जाता था इनको तो मठ कैला आता है अब एक शब्द आता है परवना कि परवना क्या है वह यह परवना तो है क्या ये परवना हुद अका है लगेसाघ ने सब्सक्राइकट पर्ण माइन जाए जाता है लोकल जो भी बिच्चु बिच्णियों है इनसे जोुब गल्ती होती है वह accept करते है That's हम कर जब यह च लिपकर करते हैं भीच्णियों हो परवना औच तके दोरा अब बर्सा होती थी तो उस समय तो पर देते थे तो लोकल इनको बल्ले में क्या देते थे तो बोजन पानी देते थे तो पर भरवन करना कर सकते हैं तो अतार बौत के शिच्छा का 50 परशाद विच्छू बिच्णिया करते थे यह ग्रूप में संग में रहते थे और सवाल है कि बरसा रितों में कहीं यह रुपते हैं तो बरसा रितों में कहीं पर रुपते हैं किसी गाओं में रुपते थे तो वहां के गाओं वाले को उदेश देते थे तो उदेश के बदले में गाओं वाले इनको भोजन देते थे तो इस तरीके से चार महीने इनका एक तो यह है आपका टोटल बहुत धरम और कुछ फैक्ट होगा तो भी बार में देखेंगे क्योंकि बहुत नियम है किताब है बहुत सारे इसको लोग देखेंगे जो बुद्ध का फिलोस्फिय हो यहां पर एक और कुट्रा यह जैसे बहुत का विस्तार जो है इसमें उस समय के राजा कि पताया है कि उस समय के जो राजा इते बुद्ध की समकालीन थे राजाओं का नाम बशियाद रखी तो कि बहुत धरम के सिधांतों को सीधांते इसके संव्डिवारा तो बोलिए राजा में कि परसंजीत था आपको ही यारद हो का परसंजीत को पॉसल राजा पॉरिया। फिक्रित प्रकू के सित्हान को ब्म साहतर इस घरम सब्हें। तो आशली तो यह दोनों। के मतथे कलुए है। महात्मा बुद्थ दे-ज़ासों पर्षंद तक बढ़नacy. से बराबर मिलें के सिद्धान को लागू करने के विकोसिस करके तो यह दिर दिर राजाओं का समर्थन मिला उसके बाद परसार पर सर्वाइस को देखेंगे तो और एक विडियो बनेगा तब तक के लिए नमस्ते